हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Musharraf Husain और आज हम बात करने वाले हैं leukoderma या सफ़ेद दाग की बीमारी के बारे में। बहुत कॉमन स्किन डिसऑर्डर है, autoimmune disease है। ऐसा ऐसा नहीं है कि एक से दूसरे तीसरे को लगती है। आपकी स्किन के अंदर आपका इम्यूनिटी इस तरह से डेवलप हो जाता है कि जो मेलेनिन है या जो पिगमेंट्स हैं जो स्किन के उस एरिया के वो कम बनते हैं और धीरे धीरे ये फैलने लगता है। हालांकि इससे आपके लाइफ स्टाइल में या आपको किसी तरह का कोई ख़तरा नहीं है, बट हाँ, कॉस्मेटिक्स या कॉस्मेटोलॉजी के हिसाब से देखें तो फिर आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि इसको ठीक कैसे किया जाए। तो इस video में यही बात करने वाले हैं कि इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। बहुत से मरीज़ों में बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसके देखे गए हैं और अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे, इस थेरेपी को जो आपको बता रहा हूँ, ये कॉम्बिनेशन थेरेपी है जिसमें आप एक छोटा सा इंटरवेंशन करते हैं with the help of sterile needles और दूसरा कुछ दवाइयाँ यूज़ करते हैं जो प्योरली हर्बल मेडिसिन है। उसको आपको दो स्टेप्स में समझना पड़ेगा। पहले स्टेप में हम जो हर्बल मेडिसिन हैं उनको यूज़ करते हैं। उसमें एक दवाई आती है जिसको बाबची के नाम से जाना जाता है। जो इसका बॉटेनिकल या साइंटिफिक नाम है वो है सोरालिया कोराइलीफोलिया। बहुत आसानी से मिल जाती है। तो इसके जो बीज हैं उनको यूज़ किया जाता है। तो आपको क्या करना है, पहली स्टेज में आप इसके बीज को पानी में भिगो के रख दें सुबह, शाम को इसको अच्छे से कूट लें और इसका पेस्ट बना लें और जो भी आपके लीजन्स हैं उसके ऊपर रात को लेप लगा के छोड़ दें, सुबह तक लगा रहने दें। फिर इसको आप हटा लें, वॉश कर लें सिंपल पानी के साथ। उसके साथ इसी दवाई का एक ऑयल भी आता है, इसी सीड्स का एक ऑयल आता है जिसको रोगन बाबची या बाबची ऑयल के नाम से जानते हैं। सुबह इसको आप अच्छे से लगा के ऐसे हल्की सी मालिश कर दें। साथ में जो आप ये भिगो के रखते हैं बाबची, जो उसका पानी बचता है उसको छान के सुबह रोज़ाना उसको भी साथ में पीते रहें। तो दूसरे स्टेज में हमें क्या करना है कि आप ग्लव्स पहन लें अच्छे से, एंटीसेप्टिक लोशन से उसको आप क्लीन कर लें और जो सिरिंज के ऊपर एक निडल लगा होता है उसको ले सकते हैं या जैसे लेंसेट होते हैं उसको आप हल्के से धीरे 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 ऐसे करके आप ऐसे पेरीफेरी से शुरू करके और सेंट्रली हल्के हल्के प्रिक करते रहें। हल्का सा ब्लीडिंग हो सकती है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक स्टेराइल गोज से उसको आप ऐसे करके दबा के साफ़ कर सकते हैं। ये करने के बाद सिंपल आप उस पर कोई एंटीसेप्टिक लोशन से एक बार दबा के रख लें, ब्लीडिंग रुक जाएगी, इसको आप छोड़ दें। ये काम आप ऑल्टरनेट डे पे करेंगे एक हफ्ता। एक हफ्ते बाद फिर आप ये दूसरा जो हमने पहले प्रोसेस शुरू किया था फिर उसको आप एक महीने तक कंटिन्यू करेंगे और एक महीने के बाद फिर इसको आप शुरू करेंगे एक हफ्ते के लिए, यानी कि दो से तीन बार आपको ये एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। फिर आप एक महीना पहले वाला जो हमने प्रोसेस बताया था वो करना पड़ेगा। तो इस तरीके से एक क्रम आपको तीन महीने करना पड़ेगा और आप देखेंगे तीन महीने में कि आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे leukoderma सफ़ेद दाग को ट्रीट करने में। हालांकि जिन लोगों के पूरे शरीर पे दाग हैं उनके लिए ये मुश्किल है, आप सिर्फ पहले वाला पार्ट, जो दवाइयों वाला पार्ट है, उसको रेगुलर चार से पाँच महीने यूज़ करेंगे तो आपको उससे भी फ़ायदा मिलेगा और बड़े अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मैं सलाह दूंगा कि जब आप इलाज शुरू करें तो उसका फ़ोटो खींच के रख लें अपने उस लीजन का, और चार महीने बाद, पाँच महीने बाद फिर से आप उसको देखें कि उसके साइज़ में, उसके कलर में कितना फ़र्क आ रहा है, और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें सो that आपको सारे इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस समय पे मिलते रहें। Thank you.